लानत भेजती हूँ ऐसे उन नेताओं पे जो सत्ता में बैठ के भी इस चीज़ पे कोई प्रतिक्रिया उनकी नहीं है।
नमस्कार, मैं गजेंद्र जाटव। लगातार shivpuri की घटना को लेकर दिल्ली में आंदोलन चल रहे हैं, लेकिन क्या वजह है सरकार नहीं सुन रही है। जो इतनी दर्दनाक घटना थी, दो बच्चे सोच के लिए जाते हैं और उनकी हत्या कर दी जाती है डंडों से मार मार के। सिर्फ 10 और 12 साल की एज थी उन बच्चों का। ऐसे क्या अपराध किया? क्या लगता है मैम, जिस घटना से पूरे देश में एक शोक की लहर है, dalit समाज में खासकर, क्यों नहीं सरकार सुन रही है? ऐसी क्या वजह है? आरोपी कहता है कि ईश्वर का आदेश होता है और मैं राक्षसों को मिटाने निकल पड़ा हूँ और इसलिए मैं मारता हूँ। क्या 10 साल के 12 साल के बच्चे में भगवान ने कहा कि राक्षस है इसमें?
मैं एक तो पहले ये कहना चाहूँगी कि आज भारत देश को आज़ाद हुए बहुत साल हो गए, 70 साल हो गए।
70 साल हो गए।
70 साल की इस आज़ादी के बाद भी जो आज हमारा शोषण हो रहा है दलितों पे, यहाँ तो बात दो walmiki बच्चों की हो रही है कि दो walmiki बच्चे, उसको मुद्दा ये बनाया गया कि शौच करने गए थे। मुझे खुद भी समझ में नहीं आता कि ये कैसी मानसिकता है भारत देश के उन सवर्ण लोगों की। ये इस भारत देश के संविधान के अधीन ये कौन सा ऐसा आदेश पारित हुआ कि dalit समाज के दो बच्चे छोटे, जो एक 10 साल का है, एक 12 साल की बच्ची है, वो गए शौच के लिए और उनको जान से मार दिया गया। और मैं बिल्कुल इस चीज़ की घोर निंदा करती हूँ और मैं खुद भी कहती हूँ, अगर हमारे नरेंद्र modi जी, परम आदरणीय हमारे नरेंद्र modi जी जो भारत के pm हैं, और वो बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ का नारा लगाते हैं, तो मैं खुद भी इस हादसे के बाद, इस निर्मम इन दो बच्चों की हत्या के बाद मुझे भी अपने आप में शर्मिंदगी महसूस हो रही है कि हम भारत देश में हम बेटियां हैं, हम हैं तो हम इस हादसे से पहले हमें भी मर जाना चाहिए था, क्योंकि 12 साल की बच्ची, जो आपको पता है कि 10-12 साल के बच्चे को कुछ दुनियादारी पता नहीं होती, और स्वच्छ भारत अभियान के तहत अगर नरेंद्र modi जी ये इस वाक्य को 15 दिन लगभग हो गए हैं shivpuri के इस वाक्य को madhiya pradesh में, और जब किसी भी चीज़ को इम्प्लीमेंट करता है हमारी भारत सरकार में हमारे modi जी के एक ही रात में उन्होंने जीएसटी लागू कर दी, दूसरी रात में उन्होंने
नहीं मैम, ये मामला केंद्र का नहीं है, स्टेट का मामला है और वो पूर्ण स्टेट है।
स्टेट।
वहाँ उसे अधिकार लेने के अगर वो चाहे तो 1 घंटे के अंदर गिरफ्तारी हो सकती है, लेकिन जैसा बताया जा रहा है कि उनके भाई सरपंच हैं जो आरोपी हैं और उनकी बड़ी पैठ है, तो क्या लगता है आपको न्याय मिल पाएगा?
देखिए, मैं ये कहना चाहती हूँ, किसी का भी भाई कोई भी सरपंच हो या कोई भी बड़ी सीट पे बैठा हुआ हो, न्याय तो हम लेके रहेंगे, चाहे उसके लिए कीमत कुछ भी हो। क्योंकि जब दो मासूम बच्चे सिर्फ इसलिए सवाह कर दिए गए कि वो शौच करने गए थे, तो इसके बाद रह क्या गया? तो बलिदान के लिए आप दिल्ली से, जैसे आप देख रहे हैं जंतर मंतर पर दिल्ली से ये सारे walmiki कम्युनिटी के सभी लीडर हैं, walmiki कम्युनिटी के सभी प्रतिनिधि हैं जो इस मुहिम को लेके चल रहे हैं। इसके लिए हमें आने वाले टाइम में चाहे कुछ भी अपनी जान भी देनी पड़े, क्योंकि इतने मासूम बच्चे जिनकी ज़िंदगी शुरू भी नहीं हुई थी, जब उन्होंने अपना जीवन दाव पे लगा दिया, एक मौत को गले लगा लिया, सिर्फ सोच जाने के लिए उन्होंने एक ऐसी कीमत चुकाई है अपनी जान की, तो इसके आगे तो कुछ रह नहीं गया। तो हम इस चीज़ को, इस मुहिम को लेकर अभी तो आज ये पहल की है, आज यहाँ से जंतर मंतर से ये मुहिम पूरी दिल्ली में, हर दिल्ली की छोटी से छोटी बस्ती, कॉलोनी और शहर सबसे एक ऐसी आवाज़ होकर उठने वाली है जो आने वाले टाइम में इसका पूरा खामियाजा स्टेट चाहे MP madhiya pradesh की जो सरकार है वो या भारत सरकार है वो इसका खामियाजा भुगतेगी। हमें सिर्फ न्याय और न्याय चाहिए, क्योंकि जो उन बच्चों के साथ गलत हुआ है वो नहीं होना चाहिए था। ये खुद भी शायद pm समझ पाते अगर उनके खुद की औलाद भी होती।
क्या लगता है, जैसे आरोप लग रहे हैं कि madhiya pradesh में सोच खुले में जाने की वजह से उनकी हत्या कर दी, क्या कोई पुरानी रंजिश भी हो सकती है ये आरोप लग रहे हो इसको छुपाने के लिए, ऐसा भी है क्या कोई?
देखिए,
जैसे उनको गांव से बाहर जाके बसना पड़ा।
मेरा भी ये मानना है कि जैसे अभी सब कह रहे हैं, मैं भी वहाँ पे नहीं थी, मौका वारदात पे मैं नहीं थी, हमें खुद भी रियलिटी नहीं पता, लेकिन जो सुनने में आ रहा है वो ये है कि वहाँ के कुछ सवर्ण समाज के दबंगों ने हमारे उस 12 साल की बच्ची के साथ सामूहिक बलात्कार करने की कोशिश की और शायद की भी, हुआ भी। उसी चीज़ को शायद उस छोटे बच्चे ने देख लिया और इसीलिए इस चीज़ को दबाने के लिए, इस इतने बड़े जुर्म से उन्होंने बचने के लिए उन दोनों ही बच्चों को जान से वहीं पर पीट पीट के जान से मार दिया। और ये सीधा सीधा यही लगता है, क्योंकि शौच करना कोई इतना बड़ा गुनाह नहीं है कि अगर सजाई देनी है तो बच्चे को डांट सकते हैं, उसको एक चाटा मार सकते हैं, किसी को जान से मार देना वो भी सिर्फ इस बेस पे कि उसने खुले में हमारे खेतों में आके शौच किया।
क्या लगता है दलितों के बहुत बड़े बड़े नेता हैं, सिर्फ mayawati के अलावा किसी का कोई बयान नहीं आया इस मुद्दे पे, बस mayawati ने थोड़ी निंदा करी है, यानी किसी नेता ने कोई निंदा नहीं करी है, क्या कहना चाहोगे आप?
मैं सबसे पहले उनको ये कहना चाहूँगी, या तो हम अपने जनप्रतिनिधि अपने आप को ना कहें, चाहे कोई भी किसी भी पार्टी से जुड़ा हुआ है, तीनों ही पार्टियां नेशनल पार्टियां हैं, या तो अपने को वो जनप्रतिनिधि ना कहे, दलितों का मसीहा ना कहे। अगर हम अपने आप को dalit नेता मानते हैं, हम अगर dalit कम्युनिटी के बेस पे उनसे उनकी वोट से जीत के हम संसद में या विधानसभा में या पार्लियामेंट में हम जाते हैं, सत्ता में आते हैं, तो हमें खुद को शर्म आनी चाहिए। और मैं बिल्कुल लानत भेजती हूँ ऐसे उन नेताओं पे जो सत्ता में बैठ के भी इस चीज़ पे कोई प्रतिक्रिया उनकी नहीं है, किसी का कोई स्टेटमेंट नहीं है। ये मैंने भी कुछ देर पहले भी कहा है कि लानत है ऐसे नेताओं पे और जो अपने आप को dalit नेता कहते ज़रूर है, लेकिन दलितों की आवाज़ कभी नहीं बनते। वो सिर्फ और सिर्फ सत्ता के भोगी हैं, उनको सिर्फ सत्ता चाहिए, कुर्सी चाहिए, पोजीशन चाहिए, पैसा चाहिए। एक dalit का इतने छोटे बच्चे का दर्द, या बड़ा भी है अगर बच्चा, उनको छोटे बच्चे का दर्द दिखाई नहीं दे रहा। इसका सीधा सीधा ये है कि आप सभी देख रहे हैं, किसी भी न्यूज़ में, किसी मीडिया में, किसी पेपर में, किसी भी dalit बड़े दिग्गज लीडर का कोई स्टेटमेंट नहीं है।
आखिरी सवाल मेरा है, जो बच्चों के पिता हैं मनोज, उन्होंने कहा है कि रोज़ रात को लोग धमकाने आ रहे हैं क्योंकि वो दबंग परिवार से हैं और अभी तक सरकार की तरफ से कोई सिक्योरिटी और जिस धाराओं में केस दर्ज होना चाहिए उन धाराओं में केस दर्ज नहीं हुआ, तो क्या कहना चाहोगे kamal nath सरकार को, congress सरकार है वहाँ पर?
नहीं हुआ। मैं congress सरकार को सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि हम दिल्ली से जो हमने आवाज़ उठाई है, ये आवाज़ तो एक तो बुलंदी के शिखर तक पहुँचेगी, और दूसरा कि अगर हमारे इस परिवार के किसी भी मेंबर को अब कुछ हुआ तो आज सबको पता है कि दिल्ली में, देखिए मैं ये स्पष्टीकरण कर देती हूँ, आज तक भी मैं congress, bjp, आम आदमी पार्टी से किसी से मेरा कोई कनेक्शन नहीं है। मैं एक जन साधारण के लिए काम करती हूँ एज ए सोशल वर्कर, और वो उसी के अधीन होकर मैं सिर्फ ये कह रही हूँ, अगर हमारे इस फैमिली के जो उनके माता पिता हैं, उनकी अगर फैमिली को कुछ भी होता है और madhiya pradesh सरकार उनको पुलिस प्रोटेक्शन नहीं दे पा रही, तो ये अपना congress ये अपना अंतिम समय ही समझे। जिस तरह से दिल्ली में उनका सुपड़ा साफ हो चुका है, madhiya pradesh से भी वो अपना बोरिया बिस्तर बांध ले, क्योंकि इतनी शर्मनाक घटना के बाद, इतने भयावह हादसे के बाद भी अगर वहाँ पे kamal nath सरकार की आंखें खुल नहीं रही तो बहुत गंदा सिस्टम है वहाँ का और बहुत गंदे सिस्टम के लोग हैं वो। kamal nath सरकार जो madhiya pradesh सरकार जहाँ पे congress सरकार मौजूदा है सीट पे, और उन लोगों को शर्म आनी चाहिए। और मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि जब भी हम madhiya pradesh आएंगे तो सबसे पहले हम पुतला जो जलाएंगे और मुर्दाबाद जिंदाबाद नारा करेंगे, वो congress सरकार और kamal nath सरकार का करेंगे, क्योंकि उनको किसी गरीब से कोई मतलब नहीं है। हम सिर्फ और सिर्फ उनके वोटर हैं और उस टाइम तक, तब जब तक वो सीट पे नहीं बैठते।
ठीक है, धन्यवाद। देख सकते हैं dalit समाज में काफ़ी गुस्सा है। घटना ही ऐसी, आप सोच सकते हैं कि दो बच्चों को खुले में शौच करने के लिए मार दिया जाता है। जिस देश में शौच के नाम पे चुनाव होते हैं और जीते भी जाते हैं और एक बड़ा एजेंडा बनाया जाता है कि पूरे देश में हमने शौचालय बना दिए हैं, लेकिन जब ऐसी घटनाएं आती हैं तो कहीं ना कहीं दुख होता है कि ये किस प्रकार की होती है। और जो पीड़ित हैं, जो बच्चों के पिता हैं, उन्होंने कहा है कि सरपंच जो हैं उन्होंने हमारा जो शौचालय आया तो था, लेकिन उन्होंने काट दिया, हमारा शौचालय नहीं बना, इस वजह से जो बच्चे खुले में शौच करने के लिए जाते थे। कैमरामैन ओमदेव के साथ मैं गजेंद्र जाटव, दिल्ली।